अग्यात कारणों के चलते होम गार्ड के बेटे ने के नदी पुल से छलांग लगा कर दी जाई खबर उत्यप्रदेश के जनपद बांदा से है जहां अक्यात कारणों के चलते एक होमगार के बेटे ने के नदी के पुल से छलांग लगा दी जिसके चलते लड़की की मौत हो गई आपको बता दे कि किनी कारणों से एक दिन पहली ही पडोसियों से जगडा हुआ था जिसमें उसे काफी चोटे आई सूत्रों की मानी तो पता चलता है कि पडोसियों के द्वारा घर में घुसकर कोतवाली तक उस लड़की को पीटते हुए ले जाया गया था ऐसे में ये आशंका जदाई जा रही है कि अपनी विज़ती के कारण वो लड़का ऐसा कदब उठाने को मजबूर हुआ वही मोके पर गटना स्थल पर पहुँची सियो सिटी राकेश कुमार सिंग ने पुलिस बल के साथ मोकी पर जायज़ा किया नवभारत समाशार बांदा से नंदू राम चतरवेदी की रिपॉर्ट विवाद भी हुआ था इसमें इसको मामली चोटे आई थी लेकिन इनके द्वारा वहां को अभी अभी पंदीकित नहीं कराया गया थी लेकिन यहां प्रसुन दिश्टिया देखने से ही प्तित हो रहा है कि यह किनी कारणों से यह फुल से इतने के कारण इसकी में फिर भी पूस्माटम के इस पंचा अद्दामा की कारवाई कराई जा रहा है जिससे मिल्ट करके पकले गए हैं उनको पूछता अज के लिए लाए गया है लेकिन वह अपने ख़रों पर ही मौजूद मिले हैं इसस उनके सनलिपता के बारे में जांच की जाएगी और कोश्माटम रिपोर्ट के आधार पर मृत्र का कारण की जानकारी के उपरांथ ही कोई कारवाई की जाएगी प्रेंगी उच्वादी क्या गटना हो गई यह पूरा मामला ऐसा उधारी ने गया था इसे मौला वालों से उनका नाम नहीं जाता हूं और उसके बाद काकावते वह आखे तकर में बैठ गया है तब 5-7 जने आए हैं उसे घर में मारा है मानने के बाद उसे पकर के बाद प अमा को भी चोटा ही डागती विए उसके बाद वह बारावजे से कि लफटा हो गया चाहिए तो अब बताएं तो भी जैसा हुआ नहीं जो अभी क्या मालम चला आपको आत्मा से के लिए उपर गिरा है तो नहीं क्या रखता उन्हें को नाम नी जालते हैं तैसे की लें लेंडर के बदे से मार पीट हुई है यह तो अंदर है बंद भूगे उसको मारा पीटा किसी आहत को लेके शहन लेकिया इसलिए कूल है के नरीश है तो नहीं दाफती हुए उसके बाद अपना महला पता हो आपको कमान मेंचला अबिस अब कि यहां आपकिया करता था नंगता करता था यह दो हमानेफित वित और दुलब्वार के सामबें लिबवब अच्पकूश्य अब क्या है रोंगद में हम गार में तब्वे हो इसको इनुक्री कते हैं हम बाठु पर्टे नहां टोर्टेएं प्ठेज़ कर दिए मुटा इना